नमस्कार, अरुणाचल समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूँ शोभा। आइए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में AtmaNirbhar Bharat Package, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के लिए एक नई योजना, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के विस्तार सहित लिए गए कई महत्वपूर्ण निर्णय। COVID-19 के कारण उत्पन्न परिस्थितियों से निपटने के लिए राज्य सरकार छात्रों के हितों को ध्यान में रखते हुए उठा रही है अनेक कदम। छात्रों को अपनी शिक्षा के साथ जोड़े रखने के लिए ई लर्निंग के माध्यम से उपलब्ध कराए जा रहे हैं पाठ्यक्रम। राज्य के स्वास्थ्य सचिव पी प्रतिबन ने कहा, COVID-19 महामारी से निपटने के लिए प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाएं मजबूत। कहा, राज्य के कई महत्वपूर्ण अस्पतालों में आईसीयू और वेंटिलेटर की सुविधा उपलब्ध। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली केंद्रीय कैबिनेट ने आज योजनाओं को अपनी मंजूरी दे दी है। इसमें AtmaNirbhar Bharat Package से लेकर गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के लिए एक नई योजना शामिल है। कैबिनेट ने प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के विस्तार को 31 मार्च 2023 के लिए मंजूरी दे दी है। इससे पहले इस योजना की अवधि 31 मार्च 2020 तक थी। इस योजना के तहत वृद्धावस्था, आय सुरक्षा और वरिष्ठ नागरिकों का कल्याण होगा। कैबिनेट ने आपातकालीन ऋण गारंटी योजना के माध्यम से पात्र एमएसएमई और इच्छुक मुद्रा उधारकर्ताओं के लिए 3 लाख करोड़ रुपए की अतिरिक्त धनराशि को मंजूरी दे दी है। कैबिनेट ने फंसे हुए प्रवासियों को खाद्यान्न आवंटन के लिए AtmaNirbhar Bharat Package को मंजूरी दे दी है। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता वाली आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने कोयला और लिग्नाइट खानों की नीलामी के लिए कार्य प्रणाली को अपनाने और राजस्व बंटवारे के आधार पर इसकी बिक्री के लिए ब्लॉक और कोकिंग कोल लिंकेज के कार्यकाल को मंजूरी दे दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों एनबीएफसी और हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों एचएफसी की लिक्विडिटी पोजीशन में सुधार के लिए एक नई विशेष तरलता योजना शुरू करने के वित्त मंत्रालय के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। कैबिनेट ने एक नई केंद्र प्रायोजित योजना सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों के गठन को भी मंजूरी दे दी है। इसके जरिए असंगठित क्षेत्रों के लिए दस हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे।
सुपर साइक्लोन अम्फन के ओडिशा के तटों के करीब पहुँचने के साथ ही कुछ हिस्सों में बारिश शुरू हो गई है। ओडिशा में करीब 102 किलोमीटर की रफ्तार से हवाओं के चलने से कच्चे मकानों, पेड़ों और बिजली के खंभों के गिरने की खबर है। तूफान के कारण पारादीप में सतासी दशमलव एक मिलीमीटर वर्षा हुई। पश्चिम बंगाल तट पर दीघा और हाटिया द्वीप को पार करने के बाद तूफान से जनजीवन प्रभावित है। इन दोनों राज्यों के करीब तीन लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। COVID-19 के कारण उत्पन्न परिस्थितियों से निपटने के लिए राज्य सरकार छात्रों के हितों को ध्यान में रखते हुए अनेक कदम उठा रही है। राज्य की शिक्षा सचिव निहारिका राय ने दूरदर्शन के साथ विशेष बातचीत में बताया कि राज्य सरकार की ओर से छात्रों को अपनी शिक्षा के साथ जोड़े रखने के लिए ई लर्निंग के माध्यम से पाठ्यक्रम उपलब्ध कराए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी विद्यालयों में कुल मिलाकर पूरे राज्य में दो लाख से ज्यादा छात्र हैं और सरकार छात्रों की पढ़ाई को सर्वोच्च प्राथमिकता दे रही है।
बारह क्लासेस इसमें आप हमने सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो फोकस करनी शुरू की है वो है डीटीएच के थ्रू एजुकेशन को बढ़ाना। हम जानते हैं कि हमें घरों में हमारे शायद कंप्यूटर ना हो, इंटरनेट ना हो, लेकिन टीवी ज़रूर होता है और रिमोट एरियाज़ में भी वहाँ पे डिश टीवी ज़रूर होता है। तो इसलिए मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी ने एक स्वयं प्रभा करके एक चैनल स्टार्ट किया है जिसमें एक डेडिकेटेड चैनल है सेकेंडरी स्कूल एजुकेशन के लिए जिसे हम पनिनी कहते हैं, और एक चैनल है शारदा जिसे हायर सेकेंडरी स्कूल की क्लासेस के लिए यूटिलाइज़ किया जाता है। इन चैनल्स को अब सारे ही तरह के सर्विस प्रोवाइडर्स ने अडॉप्ट कर लिया है। जैसे कि आप ये चैनल 756 नंबर टाटा स्काई पे देख सकते हैं, आप इसे 437, 438 एयरटेल टीवी पे देख सकते हैं और इसी तरह सारे तरह के सर्विस प्रोवाइडर्स ने इन इन चैनल्स को अडॉप्ट करके एक चैनल नंबर दिया है जो कि हमने सर्कुलेट भी किया है स्टेट में। तो जब आप इन चैनल्स को खोलते हैं तो सुबह सात से दोपहर एक बजे तक नाइन्थ स्टैंडर्ड से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की सारी क्लासेस आधे आधे घंटे की बारह क्लासेस इसमें आप लाइव सेशन की तरह रिकॉर्डेड क्लासेस ले सकते हैं फ्रॉम the teachers. और उसके अलावा एक बजे दोपहर से शाम के सात बजे तक आपके डाउट्स भी क्लियर होते हैं। अगर आपने इससे रिलेटेड मैसेज हेल्पलाइन नंबर पे पहले दिया हुआ है तो वो आपको डाउट्स अगले दिन क्लियर हो जाते हैं। और शाम के सात बजे के बाद यही क्लासेस दोबारा रिपीट की जाती हैं, क्योंकि अगर आपकी सुबह क्लासेस मिस हो गई तो आप इन्हें दोबारा दोबारा शाम को ले सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एक महीना गुजर जाता है या टॉपिक रह जाता है तो ये नेक्स्ट मंथ भी टॉपिक्स रिपीट होते हैं।
तो हमने बहुत प्रचार किया है कि सभी लोग इस सुविधा का ज़रूर इस्तेमाल करें।
राज्य के स्वास्थ्य सचिव पी प्रतिबन ने कहा है कि COVID-19 महामारी से निपटने के लिए प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाएँ मजबूत है। उन्होंने कहा कि राज्य की जनसंख्या और स्वास्थ्य क्षेत्र में बुनियादी सुविधाओं को देखते हुए कहा जा सकता है कि राज्य COVID-19 के मामलों की जांच और इलाज के लिए पूरी तरह तैयार है। स्वास्थ्य सचिव ने बताया कि राज्य के कई महत्वपूर्ण अस्पतालों में आईसीयू और वेंटिलेटर की सुविधा उपलब्ध हो गई है और कई अन्य अस्पतालों में इन स्वास्थ्य सुविधाओं का विकास जारी है। उन्होंने कहा कि जरूरत पड़ने पर स्वास्थ्य विभाग पोर्टेबल या अर्जेंट आईसीयू स्थापित करने के लिए तैयार है। श्री प्रतिबन ने राज्य के लोगों से भयभीत न होने की अपील करते हुए कहा कि देश में करीब 90 प्रतिशत कोरोना संक्रमण के मामले बिना लक्षण के हैं, जिसमें आईसीयू की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार प्रदेश के दूर दराज के इलाकों में कोविड जाँच सुविधाओं के लिए चार की खरीद कर रही है।
And we we have ventilators बारह वेंटिलेटर्स हैं अभी तक। So we are well equipped and और दस भी वेंटिलेटर्स आना है। We have improved a lot हमारा अरुणाचल प्रदेश में। एंड uh, हमारा एसओपी का तरफ like you know we made a standard operating procedure like कोई भी लाइक like, uh, बाहर से अरुणाचल प्रदेश आ रहा है like you know we will make them undergo testing.
जी।
हमारा टेस्टिंग प्रोटोकॉल है तीन दिन के बाद हम टेस्ट करेंगे because the virus का लाइफ है तीन दिन के बाद इनका सिम्टम्स निकल जाएँगे। So many places in India like you know they have different different ways of testing. हमारा अरुणाचल में like no we decided हमारा कैबिनेट ने डिसाइड किया था we will go only for.
केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना संक्रमण से स्वस्थ होने की दर उनतालीस दशमलव छह दो प्रतिशत हो गई है। अब तक बयालीस हजार दो सौ अट्ठावन रोगी उपचार के बाद स्वस्थ हो चुके हैं। पिछले 24 घंटे के दौरान 3,124 रोगी ठीक हुए और 5,611 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। देश में कुल संक्रमित लोगों की संख्या एक लाख छह हजार सात सौ पचास हो गई है। इस महामारी से अब तक 3,303 लोगों की मौत हुई है। पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना महामारी से 140 लोगों की मौत हुई। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने कहा है कि पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के एक लाख आठ हजार एक सौ इक्कीस नमूनों की जांच की गई। अब तक देश भर में पच्चीस लाख बारह हजार तीन सौ अट्ठासी लोगों की जांच की जा चुकी है। इस बीच आईसीएमआर COVID-19 वायरस की जांच सुविधा बढ़ाने के लिए सरकारी और निजी जांच केंद्रों को जांच की अनुमति दे रहा है। अब तक तीन सौ इक्यानवे सरकारी और एक सौ चौंसठ निजी जांच केंद्रों को मंजूरी दी जा चुकी है।
राजधानी क्षेत्र ईटानगर में पेड क्वारंटाइन की सुविधा के तहत एक होटल में सात दिनों तक रहने वाले अन्य राज्यों से आए प्रदेश के छात्रों से इस होटल के मालिक द्वारा बिल नहीं लेने के कदम की छात्रों ने सराहना की। राजधानी क्षेत्र जिला उपायुक्त कोमकर दोलुम ने लोगों से पेड क्वारंटाइन के तहत विभिन्न होटलों में छात्रों या अन्य नागरिकों को रखने के कदम का स्थानीय लोगों से विरोध न करने की अपील करते हुए कहा कि एहतियात के तौर पर अन्य राज्यों से आने वाले प्रदेश के नागरिकों को क्वारंटाइन किया जा रहा है।
आज ये मेरा भाई को यहाँ से रिलीज़ किया है जो क्वारंटाइन में बैठा है और ये थ्री डी होटल में। ओनर जो ब्यागांग सर जो यहाँ उसको जो पीस था रूम का पीस था उसको एग्जामटेड किया है। तो इसके लिए मैं बहुत बड़ा थैंकफुल हूँ उससे मेरा फैमिली का ओर से।
तो होम क्वारंटीन अभी सेवन डेज़ बचे है यहाँ में सेवन डेज़ रहता है। पंजाब से आया मैं। अभी होम ज़ीरो में ही जाएगा।
बहुत सा पब्लिक अभी प्रोटेस्ट कर रहा है, सड़क पे आ रहा है। हमारा मजिस्ट्रेट, इंसिडेंट कमांडर्स, पुलिस सबको परेशान कर दिया है, होटल का मालिक को परेशान कर दिया है। ऐसा करके अ, होटल्स वगैरह को बंद करवाने की कोशिश कर रहा है। ये बिल्कुल मेरे ख्याल से सही कदम नहीं है। मेरा अपील रहेगा पब्लिक लोगों को कि इस टाइप से आप लोग ना करें। आप लोग रादर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, सरकार को मदद कीजिए। जो बच्चे बाहर से आ रहे हैं उनको हमें क्वारंटाइन करने दीजिए। अगर बच्चों को हम अगर क्वारंटाइन सेंटर में नहीं रखेंगे, अगर हम होम क्वारंटाइन के लिए भेज देंगे, ये हम सब के लिए ज़्यादा खतरा है इसमें। हम अगर उसको फैसिलिटी क्वारंटाइन में कहीं होटल वगैरह में हम उनको जब तक हम उसका R T P C R जो टेस्ट, स्वेब टेस्ट है वो जब तक नहीं करता उनको हम रखने से, ये हम सब के लिए सेफ है। और जो बच्चे जो क्वारंटाइन सेंटर बना रहा है, ये क्वारंटाइन सेंटर जो है बीमारी का हॉस्पिटल नहीं है। ये एक चीज़ आप लोग को मैं क्लियरली बताना चाहता हूँ। जो बीमार लोग हैं उसको हम इसका फर्स्ट स्क्रीनिंग पीटीसी पे करता है और बीमार लोगों को हम वहाँ से डायरेक्ट हॉस्पिटल भेजेंगे। हमारा कोविड केयर सेंटर भी है, अगर कहीं हम पॉजिटिव भी मिलता है तो हम अपना कोविड केयर सेंटर में हम उसको भेजेगा। उसके बाद ज़्यादा जो बीमार वाला जो सिम्टोमेटिक जिसको मिलता है, पॉजिटिव के बाद में भी एक ए सिम्टोमेटिक है और एक सिम्टोमेटिक है। जो सिम्टोमेटिक वाला को तो हम हॉस्पिटल में सीधा भेज देंगे। इसलिए बिल्कुल इसमें घबराने वाला बात नहीं। ये बच्चे अंदर बैठेंगे, ट्वेंटी फोर बाई सेवन सिक्योरिटी इसका बंदोबस्त है। ट्वेंटी फोर बाई सेवन हमारा गार्ड रहेगा पुलिस का, उसके बाद हमारा नोडल ऑफिसर है, उसके बाद मेडिकल टीम है। तो कहीं से भी ये बच्चा लोग बाहर आके मतलब आपको बीमार को बाहर फैलाने का कोई गुंजाइश नहीं है। इसलिए पब्लिक लोगों से हमारा रिक्वेस्ट है प्लीज़ कि आप लोग प्रोटेस्ट ना करें और हमें सरकार को, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को मदद कीजिए। अगर मिल के काम नहीं करेगा तो हमारे लिए बहुत तकलीफ होगा इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए।
आज विश्व मधुमक्खी दिवस है। आज के ही दिन यानी 20 मई को आधुनिक मधुमक्खी पालक की तकनीक का जनक कहे जाने वाले एंटोन जॉनसा का जन्म 1733 में स्लोवेनिया में हुआ था। मधुमक्खी दिवस को मनाए जाने का उद्देश्य पारिस्थितिकी तंत्र के लिए मधुमक्खियों और अन्य परागणकों के महत्व, योगदान और उनके संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। दुनिया के खाद्य उत्पादन का लगभग 33% मधुमक्खियों पर निर्भर करता है। इस प्रकार वे जैव विविधता के संरक्षण, प्रकृति में पारिस्थितिक संतुलन और प्रदूषण को कम करने में भी सहायक है। संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों ने दिसंबर 2017 में स्लोवेनिया के 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस के रूप में मनाए जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी थी। इस प्रस्ताव ने विशिष्ट संरक्षण उपायों को अपनाने और मधुमक्खियों के संरक्षण और मानवता के लिए उनके महत्व पर प्रकाश डाला। पहला विश्व मधुमक्खी दिवस 20 मई 2018 को मनाया गया था। राजधानी ईटानगर में आयोजित विश्व मधुमक्खी दिवस कार्यक्रम में राज्य के कृषि सचिव बिदोल तायेंग ने मधुमक्खी पालकों से उत्पादों की गुणवत्ता को प्राथमिकता देने की अपील की।
बक्सा का भी एक क्वालिटी होता है और अपना ये खुद बनाने से उसका ठीक नहीं होता।
भारतीय रेलवे अगले महीने की पहली तारीख से रोजाना 200 नॉन एसी रेलगाड़ियां चलाएंगी। इसके लिए ऑनलाइन बुकिंग जल्द शुरू होगी। ये रेलगाड़ियां श्रमिक स्पेशल रेलगाड़ियों के अतिरिक्त चलाई जाएंगी। रेलवे के कार्यकारी निदेशक मीडिया आर डी वाजपेयी ने बताया कि प्रवासी कामगारों को और अधिक सहायता पहुंचाने के लिए विशेष श्रमिक रेलगाड़ियों की संख्या दोगुनी करने को योजना है। उन्होंने आश्वस्त किया कि भारतीय रेलवे कामगारों को गंतव्य गंतव्य स्थलों तक पहुंचाएंगे। इधर केंद्रीय उड्डयन मंत्री ने बताया कि आगामी 25 मई से सभी घरेलू उड़ान सेवाएं शुरू होगी। उन्होंने कहा कि सभी हवाई अड्डे और विमान कंपनियां इसके लिए तैयार है। यात्रियों के लिए जल्द ही आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे। अरुणाचल समाचार के आज के अंक में इतना ही। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। आप देखते रहिए अरुण प्रभात। नमस्कार।